जय हिंद everyone, very warm welcome to all of you. So कैसे हैं आप सभी? और आज की इस क्लास में हमें 8 से लेकर 14 जुलाई तक के जितने भी important weekly MP, national as well as international current affairs हैं उन्हें बहुत ही आसान शब्दों में टू द पॉइंट कवर करना है। बट आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दूँ माता रानी के दर्शन के साथ कि आकार IAS के प्लेटफॉर्म पर प्री कम मेंस इंग्लिश मीडियम का जो बैच है वो ऑलरेडी ऑनगोइंग है, जिसकी टाइमिंग रहती है मॉर्निंग 8 ए एम। इसमें एडमिशन ओपन है। इसके अलावा 4 जुलाई 2024 से मेंस का एक बैच स्टार्ट हुआ है, जिसमें केवल न्यूली एडेड जो यूनिट्स हैं वही कवर कराए जाएँगे। तो मेरे कुछ ऐसे साथी जिन्होंने ओल्ड सिलेबस को बहुत अच्छे ढंग से कवर किया हुआ है, उन्हें केवल जो न्यू यूनिट्स हैं उन्हें ही कवर करना है। तो अभी भी आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। आई थिंक ज्यादा दिन नहीं हुई क्योंकि 6-7 दिन तो डेमो ही चले हैं, तो एक वीक है, एक वीक में आप जो है उसे कवर कर सकते हैं। तो 4 जुलाई से स्टार्ट हुआ है। अगर आप कंप्लीट मेंस की प्रिपरेशन करना चाहते हैं पूरा सिलेबस का, तो 8 जुलाई से एक बैच स्टार्ट हुआ है। फिफ्टींथ ऑफ जुलाई 2024 यानी कल से ही, कल परसों से ही, कल से ही आई थिंक जो है प्रीलिम्स का जो है एक बैच स्टार्ट हुआ है परसों से, और 29 जुलाई 2024 से एक प्री कम मेंस का बैच स्टार्ट हो रहा है। इसके अलावा ट्वेल्थ पास आउट स्टूडेंट्स के लिए 3 year foundation batch already ongoing है। एडमिशन से रिलेटेड चाहे वो इंग्लिश मीडियम हो या हिंदी मीडियम हो, आप डिस्क्रिप्शन पे दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल कर सकते हैं या फिर हमारे ऑफलाइन सेंटर को भी विजिट कर सकते हैं जो कि लोकेटेड है near Rajiv Gandhi I bus stop. ठीक है, तो शुरू करते हैं वीकली करंट अफेयर की क्लास को। और इस क्लास में हमें मध्य प्रदेश का करंट अफेयर भी पढ़ना है, नेशनल करंट अफेयर भी पढ़ना है और इंटरनेशनल करंट अफेयर भी कवर करना है। ठीक है, मैं उन्हीं पॉइंट्स को कवर कराने वाला हूं जो आपके एग्जाम के लिए काफी ज्यादा रिलेवेंट है, जिससे आपके टाइम और एनर्जी दोनों की ही बचत हो। कोशिश करेंगे कि एक घंटे के भीतर, भीतर हमारी जो पूरी क्लास है वो बाइंड अप हो जाए, जिससे आप बाकी के जो आपके सिलेबस है उस पर ध्यान दे सके। और ध्यान रखिएगा कि जो करंट अफेयर है ना केवल प्रीलिम्स बल्कि मेंस के लिए भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। आप सभी को पता है इकोनॉमी का पोर्शन जो है अब बहुत ज्यादा वेटेज रखता है और इकोनॉमी में जो सारा खेल है वो करंट अपडेट्स का ही है। ठीक है, चलिए यहाँ पे पहला जो टॉपिक निकल कर आ रहा है, जिसमें मैंने एक शॉर्ट वीडियो भी बनाया हुआ है, प्रधानमंत्री Modi honoured with Russia's highest civilian honour. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को रूस के सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया हुआ, किया गया। पहले ही शॉर्ट वीडियो में देखा है, फिर से एक बार फटाक से हम लोग रिवाइज कर लेंगे। Gagan Narang will will replace MC Mary Kom as the head of Indian contingent for Paris Olympic. Paris Olympic के लिए भारतीय दल के प्रमुख के रूप में एमसी मैरी कॉम को रिप्लेस करते हुए जो शेफ डी मिशन है वो गगन नारंग को बनाया गया है, जो कि एक मशहूर शूटर है। डिटेल में चर्चा करेंगे। इसके अलावा आप सभी को पता है 26 ऑफ जुलाई से लेकर 11 ऑफ अगस्त तक जो है पेरिस ओलंपिक चलने वाला है, समर ओलंपिक है, तो इसके बारे में हमें 11 अगस्त तक लगातार अपडेट्स मिलते रहेंगे, तो मैं आप लोगों को कवर कराता ही चलूंगा। यहाँ पे हम लोग कुछ बेसिक पॉइंट्स को कवर करने वाले हैं। गौतम गंभीर को बनाया गया है हेड कोच। गौतम गंभीर जो है उन्हें हेड कोच बनाया गया है राहुल द्रविड़ की जगह पर। पोलारिस डॉन मिशन की हम लोग चर्चा करने वाले हैं, क्या है मकसद, किसने स्टार्ट करा है इस मिशन को, साइंस एंड टेक के लिहाज से काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसके अलावा W H O launch an online medical platform call me device, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। डब्ल्यू एच ओ के बारे में बेसिक फैक्ट्स कवर करना है, क्योंकि प्रीलिम्स में लगातार देखा गया है कि 2-3 सालों से इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे जाते हैं और डब्ल्यू एच ओ तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन हो जाता है। जिमी एंडरसन ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया, 25 जून को डिक्लेयर किया है by ministry of internal affair, गृह मंत्रालय के द्वारा कि 25 जून को हम संविधान हत्या दिवस मनाएंगे। क्यों घोषित, घोषित किया गया है, इसके बारे में चर्चा करना है। एक मल्टीलैटरल मिलिट्री एक्सरसाइज ऑर्गेनाइज की जा रही है, एक्चुअली में एयरफोर्स एक्सरसाइज है पिच ब्लैक। और क्यों कवर कर रहे हैं, क्योंकि हमारे एयरफोर्स की भी एक टुकड़ी ने इस एयरफोर्स एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट करा है, तो इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, क्योंकि आपसे डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि पिच ब्लैक जो एक्सरसाइज है वो कौन सा देश ऑर्गेनाइज करता है। इसके अलावा बहुपक्षीय अभ्यास पिच ब्लैक की चर्चा, यूरो कप के बारे में वन लाइनर फैक्ट देखेंगे, बहुत ज्यादा पीएचडी करने की जरूरत नहीं है। एक्सियोम 4 मिशन की चर्चा करना है, कुछ मध्य प्रदेश के वन लाइनर करंट अफेयर हैं। इसके अलावा मिस्टर मॉडल पैसिफिक यूनिवर्स जो कि पेरू में ऑर्गेनाइज हुआ था, इसमें मध्य प्रदेश की एक पर्सनालिटी ने इस टाइटल को जीता है, तो इसके बारे में चर्चा करना है। रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव काफी लंबे टाइम से सुर्खियों में है। एक रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव ऑलरेडी, अ, जो है पहली मार्च 2024 को उज्जैन में ऑर्गेनाइज किया गया था, एक जबलपुर में होने वाला है, इसी वीक आई थिंक 20 जुलाई को होने वाला है। इसके अलावा जो है और भी बहुत सारे फैक्ट्स हैं जो हमें चर्चा करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना वक्त को जाया किए हुए अपने पहले क्वेश्चन के साथ। आप सभी को करना क्या है, क्वेश्चन को रीड करते हुए चलना है और रनिंग नोट्स बनाते हुए चलना है। समझ में आ गई बात? वैसे आप सभी टू एक्स मोड पर ही देख रहे होंगे, तो वीडियो को पॉज करके जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं वो आप एक नोट डाउन करते चले, क्योंकि लास्ट में जो है ना लोग परेशान होते हैं कि 10 दिन के भीतर करंट अफेयर को कवर कर लें, तो करंट अफेयर कोई 10 दिन हफ्ते भर में कवर करने वाली चीज है ही नहीं। धीरे धीरे पढ़ते चलें, नोट्स को अपडेट करते हुए चलें और जो है लास्ट में आप देखेंगे कि जो यूनिट 8 है जो सबका कमजोर होता है आप उसमें बढ़त पा लेंगे। ठीक है, तो on 9 July 2024 prime minister Modi was awarded which country's highest honour order of Saint Andrew the Apostle. 9 July 2024 को प्रधानमंत्री मोदी को किस देश के सर्वोच्च सम्मान साहब order of Saint Andrew the Apostle से नवाजा गया है? वैसे आप लोगों ने बहुत पहले ही कवर किया है, मैंने भी कवर करा है, यूट्यूब में एक वीडियो बनाया था, यहाँ पे आप न्यूज।
कटिंग देख सकते हैं। Russian president Putin confers order of Saint Andrew the Apostle on PM Modi. प्रधानमंत्री मोदी को रूस के जो राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने अपने यहाँ का भारत रत्न, हमारे यहाँ का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर क्या है, भारत का भारत रत्न है। वैसे रूस का जो भारत रत्न है, रसिया का जो हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है that is order of Saint Andrew Apostle, इससे नवाजा है। पहला काम तो आपको ये करना है कि इसका नाम नोट करिएगा, order of Saint Andrew Apostle. Apostle याद होता है तो ठीक है, नहीं तो कम से कम इतना नाम आपको ध्यान रखना है। ऑर्डर ऑफ सेंट एंड्रयू किस देश का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है, रशिया का। इससे हाल ही में किसे सम्मानित किया गया, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, रूस। अब यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, अगर हम प्राइम मिनिस्टर मोदी की बात करें तो उन्हें बहुत सारे देशों ने अपने यहाँ का भारत रत्न, अपने यहाँ का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर से सम्मानित किया है। इसके पहले मार्च 2024 में ही भूटान ने अपने यहाँ का भारत रत्न, जिसे कहते हैं ऑर्डर ऑफ ड्रक ग्यालपो, क्या कहते हैं साहब, order of the Druk Gyalpo से सम्मानित किया है। यानी साल 2024 में अगर हम बात करें तो प्रधानमंत्री मोदी को अब तक कितने देशों ने अपने यहाँ का भारत रत्न यानी हाईएस्ट सिविलियन ऑनर दिया साहब, दो देशों ने। कौन कौन से देश हैं, एक हो गया हमारा प्यारा भूटान, भूटान ने दिया है, हमारा साथी है, बहुत अच्छे रिलेशन है। और ऑब्वियस सी बात है रशिया तो भैया लंबे टाइम से हमारा बहुत अच्छा दोस्त बना हुआ है। भूटान ने मार्च 2024 में दिया है अपने यहाँ का भारत रत्न, नाम क्या है, order of the Druk Gyalpo. और रशिया ने अभी यानी नाइन्थ जुलाई को, 9 जुलाई को अपने यहाँ का Bharat Ratna order of Saint Andrew से सम्मानित किया है। क्लियर होगी इतनी बातें। अब यहाँ पे ध्यान समझिएगा, चाहे हम भूटान की बात करें चाहे रसिया की, नो डाउट इन्होंने साल 2024 में पीएम <coughs> मोदी को हाईएस्ट सिविलियन ऑनर से कन्फर करा है, लेकिन रसिया ने इस सम्मान की जो घोषणा है, अनाउंसमेंट है, साल 2019 में ही कर दी थी। क्योंकि 19 के बाद पीएम मोदी जी का कोई विजिट नहीं हुआ रशिया में, इसलिए अब विजिट हुआ है, अब जाकर जो है फिजिकली जो है ये ऑनर जो है उन्हें दिया गया। लेकिन अनाउंसमेंट कब हो गई थी, साल 2019 में ही दे, दे दी गई थी। अगर हम बात करें कि प्रधानमंत्री मोदी के अलावा और कौन-कौन से फॉरेन लीडर्स हैं जिन्हें रसिया ने ये सम्मान दिया जो मो-, पीएम मोदी को मिला, तो रसिया बहुत ही कम फॉरेन लीडर्स हैं जिन्हें, जिन्हें जो है अपने यहाँ का भारत रत्न दिया है। और इस लिस्ट में पीएम मोदी के अलावा प्रेसिडेंट ऑफ जो कजाखस्तान है, इन्हें भी ये सम्मान दिया जा चुका है। प्रेसिडेंट ऑफ अजरबैजान, अजरबैजान के राष्ट्रपति को भी दिया जा चुका है। और पीएम मोदी जी से पहले जो चाइनीज प्रेसिडेंट है, जो चाइना के राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग, इन्हें भी इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। तो अगर हम फॉरेन लीडर्स की बात करें, रशियन सिटीजन्स को तो दिया ही गया है क्योंकि उन्हीं का तो ये ऑनर है, और रशियन सिटीजन्स के अलावा फॉरेन लीडर्स में ये चार फॉरेन लीडर है, PM Modi, president of Kazakhstan, president of Azerbaijan and Xi Jinping, इन्हें ऑलरेडी सम्मान से सम्मानित किया गया है। अब मैंने यहाँ पे एक लिस्ट आपके सामने रख दी है। प्रधानमंत्री मोदी जी को अगर हम order of Saint Andrew Russian highest civil honour को भी काउंट कर लें तो अभी तक जो है सिक्सटींथ जो है, 16 जो है सम्मान <coughs> सम्मान से उन्हें सम्मानित किया जा चुका है। और जितने भी सोलन हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है अलग-अलग नेशंस के, उसकी एक मैंने यहाँ पे लिस्ट बना के रख दी है। अब आपको ये लिस्ट बिल्कुल भी याद नहीं रखना है, बस एक बार सुन लीजिए। साल 2016 में सऊदी अरेबिया और अफगानिस्तान ने अपने यहाँ का भारत रत्न प्रधानमंत्री मोदी को दिया। 18 में फिलिस्तीन ने ये सम्मान दे चुके हैं भैया, फिलिस्तीन ने भी दिया है। 2019 में चार देशों ने अपने यहाँ का हाईएस्ट सिविल ऑनर दिया या फिर अनाउंसमेंट किया। यूएई संयुक्त अरब अमीरात ने दिया है, रशिया ने ऑलरेडी दिया है, घोषणा कर दी थी 2019 में ही और दिया अभी है। मालदीव ने भी अपने यहाँ का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर दिया और बहरीन ने भी दिया है। इसके अलावा साल 2020 में ये जरूर ध्यान रखिएगा अगर आप याद रख सके कि यूएसए ने अपने यहाँ का सिविलियन ऑनर कब दिया, पीएम मोदी को 2020 में दिया था, लीजन ऑफ मेरिट। समझ में आ गई बात। 2021 में भूटान ने अनाउंसमेंट कर दी थी, दिया मार्च 2024 में है। 2023 में पलाऊ ने दिया, पपुआ न्यू गिनी ने दिया, फिजी ने दिया, मिस्र ने दिया, फ्रांस ने 13 जुलाई 2023 को दिया था। इसके अलावा मार्च 2024 में भूटान ने अनाउंसमेंट पहले कर दी थी 2021 में, दिया अभी है। ये लिस्ट आपको बिल्कुल भी याद नहीं रखना है, बस आपकी क्यूरियोसिटी के लिए मैंने दे दिया। आपको ध्यान क्या रखना है, कुछ याद नहीं रख सकते हैं तो केवल ये क्वेश्चन और इसका आंसर ध्यान रखिएगा कि नाइन्थ जुलाई को prime minister Modi was awarded which country's highest honour order of Saint Andrew. Answer हो जाएगा रशिया। इतने में ही आपका जो है 99.99% काम चल जाएगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं अपने अगले क्वेश्चन को। क्वेश्चन पूछा है who has been appointed by Indian Olympic Association as the head of the Indian contingent for Paris Olympic 2024। यहाँ पे आप न्यूज कटिंग देख सकते हैं। Gagan Narang appointed as India chef de mission for Paris Olympic 2024। अब इस क्वेश्चन पे वापस लौटेंगे, पहले पेरिस ओलंपिक की थोड़ी सी फैक्ट की चर्चा कर लेते हैं। हालांकि इसके अपडेट हमें 11 अगस्त तक देखने को <coughs> मिलेंगे। ठीक है, अब ध्यान से समझिएगा, ओलंपिक जो है एक विंटर ओलंपिक होता है, एक समर ओलंपिक होता है। अभी हमारा जो टॉपिक है वो है समर ओलंपिक। कितने सालों में ओलंपिक का खेल होता है भैया? हर चार सालों में ओलंपिक का खेल होता है। इसके पहले ओलंपिक का खेल 2020 में हुआ था, लेकिन 2020 कोविड टाइम था इसलिए एक साल डिले हो गया था। 2020 का था लेकिन एक साल 2021 में जो है ये गेम ऑर्गेनाइज हुआ था। कहाँ हुआ था भैया ये वाला खेल? ये हुआ था जापान के टोक्यो में। और जो सिटी होस्ट करता है, ध्यान समझिएगा, जो सिटी होस्ट करता है समर ओलंपिक को, उसी सिटी के नाम पर उस साल के या उस एडिशन के ओलंपिक को जाना जाता है। 2020-21 में जापान के टोक्यो में हुआ था, इसलिए इसे टोक्यो ओलंपिक्स कह रहे थे। ठीक है, अब 2020 से चार साल बाद, यानी 2020 और 2020 से चार साल बाद 2024, 2024, इस बार का समर ओलंपिक होस्ट कर, कर रहा है Paris, capital city of France, इसलिए 2024 समर ओलंपिक्स को पेरिस ओलंपिक कह रहे हैं। फिर अगले चार साल बाद ये समर ओलंपिक होगा, चार साल बाद यानी 2028 में, 2028 में होगा।
और 2028 का जो समर ओलंपिक है वो होस्ट करेगा लॉस एंजल्स यूएसए में, संयुक्त अरब संयुक्त अरब अमेरिका में, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में जो लॉस एंजल्स है वो होस्ट करेगा, इसीलिए लॉस एंजल्स जो है ओलंपिक हम लोग कह रहे हैं। अभी जो पेरिस ओलंपिक है ये कब से स्टार्ट हो रहा है साहब? 26 जुलाई से। 26 जुलाई से शुरू होगा, 11 अगस्त तक चलेगा। तो हमें अभी काफी सारी डिटेल्स नहीं मिल रही हैं, 26 जुलाई से डिटेल मिलना शुरू हो जाएंगी, 11 अगस्त तक लगातार आपको अपडेट्स देखने को मिलेंगे। और यकीन मानिएगा कोई भी एग्जाम हो आपका आने वाले टाइम में, यहाँ से क्वेश्चन तो रखा ही रखा है, पूछा ही पूछा जाएगा। तो 26 जुलाई से 11 अगस्त तक पेरिस में समर ओलंपिक्स 2024 होगा। इसका मोटो रखा गया है गेम्स वाइड ओपन। ध्यान रखिएगा, आपको ये रटना है, मेरे साथ दो बार बोल दीजिए, games wide open. Games wide open is the motto of Paris Olympic 2024, 26 July से लेकर 11 अगस्त तक। टोटल 206 नेशन भाग ले रहे हैं, इसमें हमारा प्यारा भारत भी है। इसके अलावा आप लोगों ने देखा होगा जब भी कोई इंटरनेशनल लेवल का स्पोर्ट इवेंट होता है तो जो स्टेडियम होता है, स्टेडियम में हर देश की टीम जो है एक मार्च करती है, समझ में आ गई बात, एक परेड टाइप में करती हैं। और उस मार्च में हर देश का जो एक टीम, टीम होता है उसको लीड करता है एक पर्सन, एक या दो पर्सन हो सकते हैं, और उन पर्सन के हाथ में, उस स्पोर्ट पर्सनालिटी के हाथ में उस देश का, जहां के वो एथलीट हैं, जहां के वो प्लेयर हैं, उसका फ्लैग होता है। और ये बहुत ही गौरव का वक्त होता है। तो यहाँ पे एक टर्म आता है फ्लैग बियरर, ध्वजवाहक। जब गेम शुरू होगा तो सारे देश की टीम एक मार्च करेगी और हर देश के टीम को लीड करेगा एक या दो पर्सन, एक या दो स्पोर्ट पर्सनालिटी, जिनके हाथों में क्या होगा, ध्वज होगा, फ्लैग होगा। और ऐसे जब क्लोजिंग सेरेमनी होती है, जब पूरा स्पोर्ट इवेंट खत्म होने वाला होता है, तब भी जो है सभी के हाथों में अपने अपने देश का, सभी के हाथों मतलब टीम के लीडर के हाथ में अपने अपने देश का फ्लैग होता है, उसे फ्लैग बियरर कहते हैं। अभी के लिए खबर निकल कर कि Indian flag bearer in opening ceremony, जब उद्घाटन समारोह होगा इसका पेरिस ओलंपिक 2024 का, उस वक्त भारत के जो ध्वजवाहक होने वाले हैं वो है PV Sindhu and Sharath Kamal. Very very and very important fact, ध्यान रखिएगा, पीवी सिंधु बैडमिंटन प्लेयर है, वेयर शरत कमल बहुत फेमस टीटी प्लेयर है। टीटी प्लेयर मतलब टेबल टेनिस के प्लेयर है, और ये ओपनिंग सेरेमनी में इंडियन फ्लैग बियरर होने वाले हैं। अब यहाँ पे ध्यान समझिएगा, ऐसा तो नहीं है कि भारत से केवल एक और दो स्पोर्ट पर्सनालिटी पार्टिसिपेट करेंगे, अलग-अलग स्पोर्ट इवेंट के लिए अलग-अलग खिलाड़ी होते हैं। कोई बॉक्स, बॉक्सिंग में पार्टिसिपेट कर रहा है, कोई बॉक्सिंग में 75 केजी कैटेगरी में पार्टिसिपेट कर रहा है, कोई 50 केजी में पार्टिसिपेट कर रहा है। रेस की अगर बात करें तो कोई 4 मीटर रेस में 400 मीटर रेस में पार्टिसिपेट कर रहा है, कोई 800 मीटर रेस में पार्टिसिपेट कर रहा है। ऐसे पूरी की पूरी एक बहुत बड़ी टीम हो जाती है। अब उस टीम का एक मॉनिटर बना दिया जाता है, जैसे हमारे क्लास में होता है ना भैया, क्लास में मॉनिटर बना दिया जाता था, इसलिए इस ओलंपिक में जितने भी एथलीट भाग ले रहे हैं उनका एक हेड बना दिया जाता है, टीम का मॉनिटर बना दिया जाता है, जिसे सेफ डी मिशन कहते हैं। क्या कहते हैं? सेफ डी मिशन, हिंदी में कहते हैं भारतीय दल का प्रमुख। और किसे बनाया गया है भैया? गगन नारंग को। पहले भारतीय दल के प्रमुख हुआ करती थी मैरी कॉम, और मैरी कॉम को इस बार रिप्लेस करते हुए गगन नारंग, जो कि शूटर हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखिएगा, इनकी स्पोर्ट कैटेगरी क्या है भैया? शूटिंग है, शूटर है गगन नारंग साहब, और गगन नारंग साहब को भारतीय दल का प्रमुख सेफ डी मिशन बनाया गया। तो दो तीन पॉइंट ध्यान रखिएगा कि उद्घाटन समारोह में ओपनिंग सेरेमनी में इंडियन फ्लैग बीरर कौन है? तो पीवी सिंधु है, शरद कमल। पीवी सिंधु का स्पोर्ट क्या है? बैडमिंटन। शरद कमल का क्या है? Very good, table tennis. And chef de mission भारतीय दल के प्रमुख कौन है? गगन नारंग। किससे रिप्लेस करते हुए? मैरी कॉम को। गगन नारंग का स्पोर्ट क्या है? शूटर है। कब से कब तक चलेगा? 26 जुलाई से लेकर 11 अगस्त तक। 2020 का यानी 4 साल पहले का 21 में जो हुआ था टोक्यो ओलंपिक है, और 2028 में 4 साल बाद जो है वो लॉस एंजल्स में होगा, यूएसए में, ठीक है। इसके अलावा इंडियन टीम का जो स्पॉन्सर है वो अडानी ग्रुप स्पॉन्सर कर रहा है। इतनी बातें ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे अगर आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन पूछ लिया जाए, भारतीय ओलंपिक संघ ने पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए किसे भारतीय दल के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया है? तो वो मॉनिटर कौन है? सेफ डी मिशन गगन नारंग साहब। और इनका स्पोर्ट क्या है भैया? इनका स्पोर्ट है शूटिंग, शूटर है ये। Who will be the flag bearer of India at opening ceremony? यहाँ पे ओपनिंग सेरेमनी उद्घाटन समारोह ऐड कर लीजिएगा फॉर पेरिस ओलंपिक। कौन है? PV Sindhu and Sharath Kamal. The sport category of PV Sindhu क्या है इनका खेल? आंसर हो जाएगा साहब बैडमिंटन एंड शरद कमल का टीटी टेबल टेनिस है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये गगन नारंग साहब हैं, बड़े फेमस जो है ये शूटर हैं, ठीक। चलिए अब यहाँ पे हमसे अगला क्वेश्चन पूछा गया है, Who has been recently named by the Board of Control for Cricket in India as the head coach of Indian men's cricket team in place of Rahul Dravid? भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने हाल ही में किसे राहुल द्रविड़ के स्थान पर भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम का कोच नामित किया है? अब ये भी बहुत आसान है, आप लोगों ने ऑलरेडी कवर किया होगा कि अभी तक जो है सीनियर मेंस जो क्रिकेट <coughs> टीम है, नेशनल क्रिकेट टीम है, उसके हेड कोच हुआ करते थे साहब राहुल द्रविड़, और राहुल द्रविड़ को रिप्लेस करते हुए Gautam Gambhir appointed team India head coach by BCCI. समझ में आकी बात? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी गौतम गंभीर। अब यहाँ पे बीसीसीआई के बारे में अगर हम थोड़ी सी बात करें तो बीसीसीआई का फुल फॉर्म है board of control for cricket in India. जैसे इंटरनेशनल लेवल पर अगर कोई क्रिकेट टूर्नामेंट करना है, कहाँ करना है, क्या टाइमिंग होने वाली है, तो इससे संबंधित रूल्स एंड रेगुलेशन बनाने का काम आईसीसी करता है। आईसीसी का full form international cricket council.
आईसीसी के अलावा ये तो पूरे विश्व में क्रिकेट को, क्रिकेट की रेगुलेटरी अपेक्स बॉडी है, क्रिकेट से संबंधित सर्वोच्च नियामक संस्था है। अगर हम भारत में बात करें तो भारत में क्रिकेट से संबंधित कौन सा टूर्नामेंट होना है, कब होना है, कौन टीम का पार्ट हो सकता है, कौन नहीं हो सकता है, इससे संबंधित डिसीजन लेता है BCCI, board of control for cricket India. और ऐसे ही मध्य प्रदेश के भीतर क्रिकेट की अपेक्स रेगुलेटरी बॉडी है मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन एमपीसीए। तो आईसीसी वर्ल्ड लेवल पर है, बीसीसीआई इंडिया लेवल पर है, एमपीसीए मध्य प्रदेश लेवल पर है। अभी हम चर्चा कर रहे हैं बीसीसीआई, तो पहला पॉइंट तो इसका फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा क्योंकि बहुत सारे लोगों को इसका फुल फॉर्म ही नहीं पता होता है। Board for control for cricket in India, और ये नेशनल गवर्निंग बॉडी है फॉर क्रिकेट इन इंडिया। समझ में आ गई बात। अगर हम स्टैब्लिशमेंट ईयर की बात करें तो 1928 में हुई थी, आपको याद नहीं रखना है, हेडक्वार्टर ध्यान रखना है, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। और इसके अध्यक्ष का नाम ध्यान रखिएगा रोजर बिन्नी, और सेक्रेटरी का नाम तो आप सभी को पता है अमित शाह जी के बेटे, जो कि एक मशहूर क्रिकेट प्लेयर भी रहे हैं, जय शाह। ऐसा नहीं है ये मीम बनता है इनके ऊपर, तो जय शाह सेक्रेटरी हैं, रोजर बिन्नी अध्यक्ष हैं, हेडक्वार्टर मुंबई है, 1928 में स्टैब्लिश हुई थी। डेट ऑफ एस्टैब्लिशमेंट याद रखने की जरूरत नहीं है, फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा board for control for cricket India. और हेड कोच इसने किसे अपॉइंट किया है रिसेंटली, गौतम गंभीर, किसे रिप्लेस करते हुए साहब राहुल द्रविड़ को रिप्लेस करते हुए, ठीक है। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, which space company has recently announce the launch of Polaris Dawn mission. हाल ही में किस अंतरिक्ष कंपनी ने पोलारिस डॉन मिशन को लॉन्च करने की घोषणा की है। यहाँ पे आप न्यूज कटिंग देखिए साहब, पहला तो इस नाम को दिमाग में बैठाइए, शांति से इस दिमाग को में दो बार नाम बोलिए, Polaris Dawn mission, Polaris Dawn mission. यहाँ पे आप न्यूज कटिंग देख सकते हैं, Elon Musk SpaceX to launch Polaris Dawn, astronauts to take first commercial space walk, go further from earth than any other mission. यानी एक बात तो क्लियर होगी भैया कि जो पोलारिस मिशन है, पोलारिस डॉन मिशन एक स्पेस मिशन होने वाला है। समझ में आ गई बात, एक अंतरिक्ष मिशन है। और इस अंतरिक्ष मिशन का मकसद क्या है, इस तरह का स्पेस वॉक करना। मानकर चलिए भैया आपके पास कूट कर पेलम पेल पैसा भरा हुआ है, अब आपने पूरे वर्ल्ड को टूर कर लिया है, अब आप चाहते हैं भैया इस धरती से बाहर स्पेस को टूर करें, स्पेस में वॉक करें, क्योंकि वहां पे ग्रेविटी होती नहीं है, स्पेस में वॉक करना हो सकता है, मैंने तो कभी ऐसा सोचा भी नहीं है, लेकिन हो सकता है भैया नेक्स्ट लेवल के मजे आते हो, पैसे हैं आपके पास, आप चाह रहे हैं स्पेस, आप चाह रहे हैं स्पेस में वॉक करना, अब कहाँ जाएं, ट्रिप एडवाइजर्स कौन मिले हमें, समझ में आ गई बात, गोआईबीगो कहाँ से मिले, आप लोगों ने सुना होगा ना, ऐसे बहुत सारे कंपनीज है जो आपके टूर को प्लान करते हैं। अब स्पेस एक्स ने कहा है कि भैया आपके पास बहुत पैसा है तो हमारे पास आइए, हम आपको स्पेस का टूर कराएंगे, स्पेस पे वॉक कराएंगे। और इसके लिए स्पेस एक्स की जो कंपनी है, नाम का स्पेस एक्स जो कंपनी है, जो कि ओन करते हैं इलॉन मस्क जी, वही है इलॉन मस्क, न्यूरालिंक वाले, एक्स वाले और स्पेस एक्स की इन्हीं की कंपनी है। इलॉन मस्क ने कहा कि भैया आइए हम आपको स्पेस वॉक का मजा देंगे, और उस मिशन का नाम रखा पोलारिस डॉन मिशन। और इसका पहला जो टूर है वो रवाना हो रहा है थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई 2024 को। आप किस रॉकेट से भेजेंगे तो फाल्कन 9 रॉकेट। इस रॉकेट का नाम जरूर ध्यान रखिएगा क्योंकि Falcon 9 is the most powerful rocket of the whole world. पूरी दुनिया में सबसे ताकतवर रॉकेट आज की डेट में फाल्कन 9 रॉकेट है, जो कि स्पेस एक्स का है, इलॉन मस्क का है। और इसी रॉकेट से जो है फ्लोरिडा से लॉन्च होगा पहला इसका मिशन 31 जुलाई को, पोलारिस डॉन मिशन। मकसद क्या है? कॉमर्शियल स्पेस वॉक कराना। तो कुछ नहीं ध्यान रखना है, दो तीन पॉइंट ध्यान रखिएगा कि पोलारिस डॉन मिशन क्या है, एक स्पेस वॉक मिशन है साहब। क्या है? एक स्पेस वॉक मिशन है। फिर किसका ये मिशन है? आंसर हो जाएगा स्पेस एक्स, जो कि यूएसए की प्राइवेट स्पेस कंपनी है, ओन बाय एलन मस्क, उनके द्वारा। और thirty first of July, date wait याद नहीं रखना, मैं बता रहा हूँ, 31 जुलाई को फ्लोरिडा से फाल्कन 9 रॉकेट से लॉन्च होगा। रॉकेट का नाम ध्यान रखिएगा, फाल्कन 9 स्पेस एक्स का है। क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस अंतरिक्ष कंपनी ने पोलारिस डॉन मिशन लॉन्च करने की घोषणा की है? सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी साहब, स्पेस एक्स। ठीक है, हाल ही में किस अंतरराष्ट्रीय संस्था ने मी डिवाइस नामक एक ऑनलाइन मेडिकल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? अब इस खबर को देखिएगा, यहाँ पे न्यूज कटिंग भी आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, मैं आपको सीधा टू द पॉइंट ले चलता हूँ। आप लोगों ने कभी हॉस्पिटल देखा है? भगवान ना करे नहीं देखा तो कभी देखे, लेकिन जीवन है तो हॉस्पिटल तो जाना ही पड़ता है। हॉस्पिटल में भगवान ना करे आपको कभी आईसीयू में जाना पड़े। अगर आ-, आपने आईसीयू देखा है तो आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत सारे वहां पे मेडिकल डिवाइसेस लगे होते हैं। अब इस मेडिकल डिवाइसेस से संबंधित जानकारी और मेडिकल डिवाइस से संबंधित एक स्टैंडर्ड हो, एक मानक हो, इससे संबंधित जितनी भी इन्फो है वो एक प्लेटफॉर्म में हो सके, इसके लिए डब्ल्यू एच ओ ने एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। सीधा समझिए एक, अ, एक वेबसाइट बनाई है और उस वेबसाइट में ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपको मेडिकल डिवाइस से संबंधित सारी जानकारी एक जगह पर ही मिल जाएगी और उस प्लेटफॉर्म का नाम रखा है मी डिवाइस। तो ध्यान रखिएगा, एक ऑनलाइन मेडिकल प्लेटफॉर्म है। मकसद क्या है मी डिवाइस का? मी डिवाइस में फुल फॉर्म है मी का मेडिकल और डी का डिवाइस, आई का इंफॉर्मेशन एंड एस का सिस्टम। फुल फॉर्म ध्यान रखने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, बिल-, फिर भी बता देता हूं, एम ई का मेडिकल, डिवाइस, आई का मतलब इंफॉर्मेशन एंड एस का मतलब है system, medical device information system. नाम से क्लियर है, मेडिकल डिवाइस से संबंधित जानकारी के लिए एक सिस्टम तैयार किया है डब्ल्यू एच ओ ने। तो इसका सही आंसर क्या होगा? हाल ही में किस अंतरराष्ट्रीय संस्था ने मी डिवाइस नाम का एक ऑनलाइन मेडिकल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? सही आंसर हो जाएगा हमारा डब्ल्यू एच ओ। अब आपको नोट अगर आप कर रहे होंगे तो कैसा नोट करना है, आपको सिंपल सा लिखना है भैया कि जो मी डिवाइस है, मी डिवाइस है, समझने के लिए आप वेबसाइट लिख सकते हैं कि एक प्रकार की एक वेबसाइट है, ठीक है। फिर सामने लिखिए किसने लॉन्च किया है, डब्ल्यू एच ओ ने, और डब्ल्यू एच ओ के बारे में दो तीन पॉइंट यहाँ पे लिख लेना है। बस इस तरह को, इस तरह से आपको एक नोट्स बनाते हुए चलना है हर वीक का। एक नोट्स लीजिए, उसमें इस तरह के फैक्ट <coughs> लिखते चलिए और एक बार रिवाइज करते हुए चलिएगा, ठीक है।
डब्ल्यू एच ओ की बात करें तो इसका जो स्टैब्लिशमेंट है सेवेंथ ऑफ अप्रैल 1948 को हुआ था। इसका स्थापना तिथि के साथ याद रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि 7 अप्रैल 1948 को जब इसकी स्थापना हुई तो सात ही अप्रैल से इसके स्टैब्लिशमेंट डेट को कॉमेमोरेट करने के लिए हर साल 7 अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे, विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जिनेवा में। स्विट्जरलैंड के जिनेवा में बहुत सारे ही इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिनका हेडक्वार्टर है, तो डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर जिनेवा में। ऐसे याद रखिएगा, विश्व स्वास्थ्य, और स्वास्थ्य में अगर आप ध्यान नहीं दोगे तो जान भी जा सकती है, तो बिल्कुल भी लापरवाही नहीं करना है। स्वास्थ्य जिनेवा, जान, जिनेवा में इसका हेडक्वार्टर है। वर्तमान में इसके डायरेक्टर जनरल डॉक्टर टेड्रोस है। हेडक्वार्टर तो इसका जिनेवा में है, लेकिन इसके 6 रीजनल ऑफिसेस हैं। अब वो 6 रीजनल ऑफिसेस कहाँ हैं वो पता करने की जरूरत नहीं है, लेकिन एक ध्यान रखिएगा, जो साउथ ईस्ट एशिया का रीजनल ऑफिस है या रीजनल कार्यालय है वो नई दिल्ली में भी लोकेटेड है, ये ध्यान रखिएगा। बाकी कहाँ पे है हमको पीएचडी नहीं करना है, इसलिए समझ में आ गई बात। चलिए यहाँ पे पूछा है which countries cricketer Jimmy Anderson has retired from international cricket on 12 July 2024। 12 जुलाई 2024 को किस देश के क्रिकेट खिलाड़ी जिमी एंडरसन ने अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? यहाँ पे भी पीएचडी नहीं करना है, टू द पॉइंट ध्यान रखिएगा। ये इंग्लैंड के बड़े मशहूर बॉलर रहे हैं, इन्होंने अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया। तो बस दो चीज नोट करना है, जिमी एंडरसन नोट करिएगा, सामने नोट करिएगा कि साहब ये इंग्लैंड से हैं, इंग्लैंड से है, और यहाँ पे एक नोट कर लीजिएगा कि हाल ही में इन्होंने संन्यास की घोषणा की है। बस संन्यास लिख लेना, आप समझ जाएंगे इतने में, ठीक होगी इतनी बातें। जिमी एंडरसन कहाँ के? इंग्लैंड। क्यों चर्चा में संन्यास ले लिया है। केंद्र सरकार ने हाल ही में किस तिथि को संविधान हत्या दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? काफी कंट्रोवर्सी भी चल रही है इसको लेकर, अब ध्यान से समझिएगा, हमें तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काम बात करनी है, जो, जो सरकार कर रही है उसे हमें कवर करना है, बाकी पॉलिटिक्स क्या हो रही है हमें उससे मतलब नहीं है। जब तक हम स्टूडेंट लाइफ में है तो पॉलिटिक्स से ही दूर रहिएगा। तारीख आती है साहब 25 जून 1975 की, 1975 की, ठीक है, बहुत पहले की बात है। आप तो छोड़िए, हो सकता है कि आपके पिताजी भी इस जन्म ना लिए रहे हों, बहुतों के हो भी गए रहे होंगे, कोई दिक्कत नहीं है। 25 जून 1975 को इंदिरा गांधी ने बिना अपने मंत्रिमंडल से, मंत्रिपरिषद से सलाह लिए बिना राष्ट्रपति को कहा कि भैया आप इंटरनल इमरजेंसी इंपोज कर दीजिए, आंतरिक आपातकाल लागू कर दीजिए। उस टाइम पे राष्ट्रपति कौन थे ये ध्यान रखिएगा, उस टाइम पे राष्ट्रपति थे फखरुद्दीन अली अहमद साहब। फखरुद्दीन अली अहमद साहब को इंदिरा गांधी जी ने इंटरनल इमरजेंसी, आंतरिक आपातकाल लागू करने की सिफारिश की, लेकिन अपने मंत्रिमंडल से, अपने मंत्रिपरिषद से सलाह मशवरा किया ही नहीं। पूरे देश में आंतरिक आपातकाल लागू कर दिया गया। और कहा जाता है कि इस दौरान इंदिरा गांधी ने अपनी शक्तियों का बहुत ही मिसयूज किया, सत्ता का दुरुपयोग किया। जितने लीडर ऑफ ऑपोजिशन हैं, जितने भी अपोजिशन पार्टी के जो लीडर्स हैं, ठीक है, उन्हें कैद कर दिया। तो विपक्षी नेताओं को उन्होंने जेल में डाल दिया, जो फंडामेंटल राइट्स हैं उन्हें सस्पेंड कर दिया, जो मीडिया है, जो प्रेस है, उस पर सेंसरशिप लागू कर दिया। तो इस तरह की बहुत सारे सत्ता के दुरुपयोग करे गए 25 जून 1975 से, जब से इमरजेंसी लगी। संविधान में बहुत बड़े पहले बदलाव किए गए बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत। तो 25 जून को संविधान की एक हत्या के रूप में देखा जाता है कि भैया सत्ता का कैसे दुरुपयोग हुआ, डेमोक्रेसी कैसे दबा दी गई, कुचल दी गई। और इसी तिथि को याद करने के लिए जिन्होंने दर्द सहा, विपक्ष के नेताओं ने, जनता ने, जिन्होंने इतनी प्रताड़ना सही, उनके बलिदान को, उनके त्याग को, उनके संघर्ष को कॉमेमोरेट करने के लिए 25 जून को गृह मंत्रालय ने अपने नोटिफिकेशन में कहा कि भैया हम संविधान हत्या दिवस के रूप में मनाएंगे। समझ में आ गई बात आप सभी को। उसके बाद मोरारजी देसाई की सरकार बनती है। बयालीसवें कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के तहत इंदिरा गांधी ने कॉन्स्टिट्यूशन में जितने भी दुरुपयोग वाली चीजें डाली थी, फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के तहत वो सारी हटा दी जाती हैं। साथ ही साथ जो, अ, इमरजेंसी है, अगली बार इमरजेंसी ना लगे या फिर लगे तो उस पर बहुत अच्छा सा पार्लियामेंट का रेगुलेशन हो सके, नियंत्रित वे में किया जा सके, इसके लिए बहुत बड़े बदलाव किए जाते हैं, जो कि आप लोगों ने इमरजेंसी वाले टॉपिक में पॉलिटी के अंदर आई होप पढ़ा होगा। समझ में आ गई बात। करंट अफेयर के लिहाज से ध्यान रखिएगा, 25 जून 1975 को घोषणा की जाती है। उस टाइम पे राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद साहब थे। सत्ता का दुरुपयोग हुआ, गृह मंत्रालय ने 25 जून को संविधान हत्या दिवस मनाने की घोषणा की। और हमें कुछ भी याद नहीं रखना चाहिए। यहाँ पे इसको ऑप्शन को थोड़ा सा इग्नोर करिएगा, यहाँ पे डेट वाले ऑप्शन होने चाहिए थे, मैं आपको पीडीएफ में करेक्शन करके प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। चलिए अगला यहाँ पे हमसे पूछा गया है which countries which country organises the biennial multilateral, multilateral कर लीजिएगा एक्सरसाइज पिच ब्लैक। किस देश के द्वारा द्विवार्षिक बहुराष्ट्रीय अभ्यास पिच ब्लैक का आयोजन किया जाता है? यहाँ पे आप न्यूज कटिंग देख सकते हैं। Indian air force ex pitch black 2024 at Darwin Australia. यानी एक बात तो क्लियर हो गई साहब, ऑस्ट्रेलिया में भारतीय वायुसेना की एक टुकड़ी पहुंची है इस अभ्यास में भाग लेने के लिए। तो जो पिच ब्लैक एक्सरसाइज है ये ऑस्ट्रेलिया के द्वारा ही ऑर्गेनाइज किया जाता होगा, बिल्कुल सही बात है। इसके अलावा ये कैसा है भैया, बाइनियल है, यानी हर दो साल के बाद ऑर्गेनाइज होता है। फिर मल्टीलैटरल है, मल्टीलैटरल मतलब बहुत सारे देश भाग लेते हैं और बोला जा रहा है कि 2024 में 20 से ज्यादा देशों की एयरफोर्स इसमें भाग ले रही है। अब जैसे ही मैंने बोला एयरफोर्स, इसका मतलब ये जो पिच ब्लैक एक्सरसाइज है एक वायुसेना अभ्यास है, एयरफोर्स का एक अभ्यास है। तो बस यही दो तीन पॉइंट ध्यान रखना है। और इसमें भाग लेने के लिए जो इंडियन एयरफोर्स है उसकी भी एक सैन्य टुकड़ी पहुंची है। कहां पहुंची है? डार्विन, जो कि ऑस्ट्रेलिया में, वहां पे पहुंची है। कुछ याद नहीं रखना, पिच ब्लैक एक एयरफोर्स एक्सरसाइज है, दो साल में होता है, ऑस्ट्रेलिया ऑर्गेनाइज करता है, ये ध्यान रखिएगा, दो साल में होता है या नहीं होता ये ध्यान रहे या ना रहे, ऑस्ट्रेलिया ऑर्गेनाइज करता है और एयरफोर्स जनरल एक्सरसाइज है, वायुसेना अभ्यास है। सही आंसर हो जाएगा किस देश के द्वारा द्विवार्षिक बहुराष्ट्रीय अभ्यास पिच ब्लैक का आयोजन किया जाता है। सर इसका राइट आंसर है option A, this exercise is organised by ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, चलिए अगला यहाँ पे जो क्वेश्चन है, यूरो कप 2024 की विजेता टीम है। पहला पॉइंट, ये जो यूरो कप है भैया एक फुटबॉल टूर्नामेंट है जो कि पूरे यूरोप कॉन्टिनेंट में बहुत ही फेमस है। दूसरा पॉइंट, इस ये कब से शुरू हुआ, क्या हुआ, ये सारी पीएचडी हमें बिल्कुल भी नहीं करनी है, बिल्कुल भी हमारे काम का नहीं है, बस यही क्वेश्चन पूछा जाएगा। 2024 में हाल ही में फाइनल हुआ साहब, यहाँ पे न्यूज देख सकते हैं, 15 जुलाई की खबर है हिंदुस्तान टाइम्स की। स्पेन बिकम्स यूरोपीय Europe's most successful team with record fourth title, extends England's wait with 2-1 victory in final. यानी यूरो कप फुटबॉल का टूर्नामेंट है, पहला फैक्ट। दूसरा, इसकी जो 2024 में जो विनिंग टीम है, जो विजेता टीम है साहब, वो स्पेन है। और स्पेन पहली बार इस यूरो कप को नहीं जीत रही है, ये स्पेन का फोर्थ टाइटल है। फिर आपसे पूछा जा सकता है भैया स्पेन जीता तो हारा कौन, तो हारा इंग्लैंड हारा। कौन हारा? इंग्लैंड हारा। तो इंग्लैंड हारता है, रनर अप रहा है, विजेता रही है स्पेन, चौथी बार जीता है। तो यूरो कप 2024 की विजेता टीम कौन सी है? आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए। यहाँ पे आपको परेशान करने के लिए मैं और भी डाटा दे सकता हूँ, ये यूरो कप कब से शुरू हुआ, क्या था इतिहास, कैसे कैसे हुआ, सबसे ज्यादा बार कौन जीती, क्या है, लेकिन हमारे एग्जाम में वैसा पूछा ही नहीं जाता, तो मैं आपको क्यों फैक्ट ऐसे अननेसेसरी फैक्ट आपको याद कराऊं। समझ पा रहे हैं आप सभी को? तो जो चीजें आती हैं वही आप पढ़िए। और दो तीन क्वेश्चन तो ऐसे होंगे ही करंट अफेयर से, अभी किसी भी सब्जेक्ट की बात करें वो आउट ऑफ द बॉक्स ही रहता है, तो उसके लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। ठीक, चलिए, तो इसका सही आंसर हो जाएगा साहब स्पेन। हाल ही में किस अंतरिक्ष संस्था ने एक्सियोम 4 मिशन के तहत इसरो के दो गगनयान अंतरिक्ष यात्रियों को प्रशिक्षित करने की घोषणा की है? अब यहाँ पे ध्यान से समझो, <clears throat> अगर आपको याद हो तो फरवरी के महीने पर प्रधानमंत्री जो मोदी थे वो तमिलनाडु गए हुए थे। क्यों गए हुए थे? भारत का एक स्पेस पोर्ट को जो है उसके काम को यानी फाउंडेशन स्टोन रखने, शिलान्यास करने। अभी अगर हमें कोई भी रॉकेट जो है स्पेस लॉन्चिंग व्हीकल अगर लॉन्च करना होता है तो हमें केवल एक ही हमारे पास स्पेस पोर्ट, कौन सा? सतीश धवन स्पेस सेंटर, वहीं से हमें अंतरिक्ष यान को भेजना पड़ता है। हम एक और स्पेस पोर्ट बना रहे हैं सतीश धवन स्पेस सेंटर के अलावा, कहाँ बना रहे हैं? तो तमिलनाडु के कुलसेकरापट्टनम, थूथुकुडी जिला के कुलसेकरापट्टनम नाम की जगह पर, वहां पे हमारा भारत का दूसरा स्पेस पोर्ट होगा और वहां से जो छोटे लॉन्चिंग व्हीकल्स हैं, जो छोटे पेलोड है, उसको लॉन्च किया जाएगा। जब वहां पे वो गए हुए थे तो एक कंट्रोवर्सी ये आ गई थी कि जो हमारा इसरो है, इसरो का जो रॉकेट है उसमें जो है ना तमिलनाडु के गवर्नमेंट ने या फिर जो भी जैसा रहा हो, वो इंडियन फ्लैग की जगह चाइनीज फ्लैग लगा दिया था, अगर आपको याद हो तो बहुत कंट्रोवर्सी हुई थी। और उसी टाइम पर प्रधानमंत्री मोदी जी ने भारत के जो चार गगनयान के जो अंतरिक्ष यात्री हैं, जो चार गगनवीर जिन्हें नाम दिया गया, उनके नाम की घोषणा की जाती है। एयरफोर्स के चार अधिकारी हैं, उन्हीं को सेलेक्ट किया गया है कि आप गगन मिशन, गगनयान मिशन में आप अंतरिक्ष में जाएं। और ये Gaganyaan mission India's first human space mission है, मानव को पहली बार भेजने, भेजने वाला है गगनयान मिशन के तहत।
अब इस गगनयान मिशन के चार में से दो अंतरिक्ष यात्री को नासा ट्रेनिंग देगा अपने यहाँ, और उस प्रोजेक्ट का नाम है, उस मिशन का नाम है एक्सियोम फोर मिशन। तो पहला पॉइंट एक्सियोम फोर मिशन किसका है? नासा का है। क्या करेगी इसके तहत? इसरो के चार गगनवीर में से दो गगनवीर को ट्रेनिंग देगी। दूसरा पॉइंट, इसके अलावा इसके पहले हमने एक पोलारिस डॉन मिशन पढ़ा, वो तो इस प्राइवेट मिशन है, स्पेस वॉक कराने के लिए, स्पेस टूरिज्म कराने के लिए स्पेस एक्स का, और एक इसका है नासा का है। सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन है। यहाँ पे आप न्यूज कटिंग भी देख सकते हैं, two Gaganyaan astronauts short listed one to travel to International Space Station. इस मिशन के तहत international space international space station की जो है यात्रा कराई जाएगी और बहुत सारे ट्रेनिंग भी देगा नासा इस साल के अंत तक। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा हाल ही में किस अंतरिक्ष संस्था ने एक्सियोम फोर मिशन के तहत इसरो के गगनयान अंतरिक्ष यात्री को प्रशिक्षित करने का घोषणा की है नासा। अब जैसे इसका आपने शॉर्ट नोट्स बनाया तो आपको लिखना है एक्सियोम मिशन, फिर दूसरा पॉइंट लिखना है नासा का मिशन है, दूसरा पॉइंट लिखना है दो गगनवीर, गगनवीर को ट्रेनिंग दी जाएगी, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे ले जाया जाएगा। बस इतना लिखा, काम हमारा दौड़ गया। मध्य प्रदेश के किस शहर में 20 जुलाई 2024 को रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया था? अगर आपको याद हो तो मैंने आपको पहले भी पढ़ाया है कि 1 मार्च 2024 को, 1-2 मार्च 2024 को उज्जैन में एक रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया था। सर रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव कहने का क्या मतलब है? रीजनल यानी क्षेत्र, इंडस्ट्री यानी उद्योग। तो आसपास मध्य प्रदेश और उसके आसपास के जो उद्योगपति हैं उनको मध्य प्रदेश में बुलाना और उनको इन्वेस्टमेंट करने के लिए बोलना कि भैया हम आपको बहुत सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड करेंगे, टैक्स रिलैक्सेशन देंगे, आपको जमीन प्रोवाइड हम करेंगे कम रेट पर, आप हमारे यहाँ इन्वेस्टमेंट करिए। सर फायदा क्या है, जब कोई भी इन्वेस्टमेंट आता है तो उसके साथ इंडस्ट्री खुलती है, मध्य प्रदेश में रोजगार आता है, इकोनॉमिक एक्टिविटी बूस्ट होती है, ओवरऑल डेवलपमेंट, इकोनॉमिक डेवलपमेंट होता है। समझ में, समझ में आएगी बात, इकोनॉमिक ग्रोथ होता है। तो रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव का मकसद होता है निवेश को आकर्षित करना। मार्च 2024 में जो क्षेत्रीय उद्योग सम्मेलन या रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव हुआ था, उस, उसका मकसद था कि जो डेयरी इंडस्ट्री है, जो एग्रीकल्चर है, जो रिलीजियस टूरिज्म है, उसमें निवेश को आकर्षित करना। तो अगर आपसे कोई पूछे कि मार्च 2024 में डेयरी, खाद्य पदार्थ, एग्रीकल्चर और धार्मिक पर्यटन में निवेश को आकर्षित करने के लिए रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव कहाँ हुआ था, तब आंसर हो जाएगा उज्जैन। अब इनके अलावा बाकी के जो सेक्टर्स हैं उन पे भी इन्वेस्टमेंट आकर्षित करने के लिए इस वीक के लास्ट में 20 जुलाई 2024 को जो है जबलपुर में एक रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव का आयोजन किया जाता है। आप लोगों ने देखा होगा कि हाल ही में जो सीएम मोहन यादव हैं वो मुंबई गए हुए थे। मुंबई में उन्होंने अलग-अलग जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, उद्योगपति हैं, उनसे बात की, उनको इनवाइट किया कि हमारे यहाँ 20 जुलाई को रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव हो रहा है, तो आइए राउंड मेज कॉन्फ्रेंस करते हैं, गोल मेज बैठते हैं भैया और बैठ के बातचीत करते हैं। मध्य प्रदेश आपको बहुत सारी सुविधाएं देने वाला है। इसके अलावा एक बात और ध्यान रखिएगा कि साल 2025 की शुरुआत में ही, कब होगा ये तो अनाउंसमेंट नहीं हुई, लेकिन मुख्यमंत्री मोहन यादव जी ने कहा कि 2025 में हम एक ग्लोबल इन्वेस्टर समिट भी रखने वाले हैं, जिसमें देश के अलावा विश्व स्तर के जितने भी उद्योगपति हैं उनको हम इनवाइट करेंगे। अभी Indore में हुआ था लास्ट टाइम, फिर 2025 में होने वाला है, ऐसा अनाउंसमेंट कहाँ हुआ, कब हुआ, अब इसकी कोई डिटेल खास आई नहीं है। तो पूछ लिया जाए अगर in which city of MP will the regional industry conclave be organized on 20 July 2024? Madhya Pradesh के किस शहर में 20 जुलाई 2024 को क्षेत्रीय उद्योग सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा? सही आंसर हो जाएगा जबलपुर। इसके पहले डेयरी हो गया, फूड प्रोसेसिंग हो गया, एग्रीकल्चर हो गया, रिलीजियस टूरिज्म के लिए रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव 1-2 मार्च को उज्जैन में हुआ था, ठीक है। और यहाँ पे एक दूसरी खबर निकल कर ये आ रही थी कि justice Sanjeev Sachdeva acting chief justice of MP appoint हुए थे। अब पूरी ये कहानी होच-पोच काफी हो रही है यहाँ पे, तो ध्यान समझिएगा। देखो भैया, एक डेढ़ दो महीने पहले ही मध्य प्रदेश के जो ट्वेंटी सेवंथ चीफ जस्टिस थे, कौन थे? रवि विजय कुमार मलिमथ साहब, वो रिटायर हो गए साहब। समझ में आ गई बात। इनके रिटायरमेंट के साथ ही मध्य प्रदेश हाई कोर्ट का जो चीफ जस्टिस का जो ऑफिस है वो वैकेंट हो गया। अब इतने महत्वपूर्ण पद को आप रिक्त नहीं रख सकते। आप लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा होगा कि जब मुख्य न्यायाधीश नहीं रहता है तो एक कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश अपॉइंट किया जाता है, एक्टिंग चीफ जस्टिस अपॉइंट किया जाता है। रवि विजय कुमार मलिमथ के रिटायरमेंट के बाद जस्टिस सील नागू साहब को, जस्टिस सील नागू साहब को एक्टिंग चीफ जस्टिस बनाया गया, कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश बनाया गया। फिर खबर, खबर निकल के आई कि जस्टिस सील नागू को Punjab and Haryana, Punjab and Haryana high court का मुख्य न्यायाधीश बना दिया गया। यानी जो मध्य प्रदेश के एक्टिंग चीफ जस्टिस थे वो परमानेंट चीफ जस्टिस बन गए Punjab and Haryana high court का, तो फिर से हमारे यहाँ वैकेंट हो गया। अब फिर सब खबर निकल कर आई कि जो जस्टिस संजीव सचदेवा है, कौन है? जस्टिस संजीव, संजीव सचदेवा जो साहब हैं, इनको फिर एक्टिंग चीफ जस्टिस बना दिया मध्य प्रदेश हाई कोर्ट का, जब तक परमानेंट चीफ जस्टिस अपॉइंट नहीं होते हैं। फिर खबर निकलकर एक और आ रही है। अब ये खबर अभी तक जो है यही होगी या नहीं होगी, अभी तक इस पेंडिंग में मामला है, लेकिन 19% बताया जा रहा है कि संजीव सचदेवा तो एक्टिंग है। अब इनके जगह जो परमानेंट चीफ जस्टिस होने वाले हैं मध्य प्रदेश के, वो होने वाले हैं गुरमीत सिंह संधावलिया। तो ध्यान रखिएगा, जो संध्यावलिया साहब हैं, गुरमीत सिंह संध्यावलिया, गुरमीत सिंह संध्यावलिया, संध्या लगभग नाम की मुहर लगाई जा चुकी है, मध्य प्रदेश के अगले चीफ जस्टिस बन सकते हैं। जैसे ही कंफर्म होती है चीजें, अपॉइंटमेंट हो जाती है, मैं आपको फिर से कवर कराऊंगा। तो कहानी अभी तक की है, रवि विजय कुमार मलिमथ साहब जो कि twenty seventh chief justice of Madhya Pradesh high court के थे, इनके रिटायरमेंट के बाद सील नागू जी को एक्टिंग चीफ जस्टिस बनाया गया मध्य प्रदेश हाई कोर्ट का। लेकिन सील नागू जी को कुछ ही हफ्तों के भीतर जो है Punjab and Haryana high court का परमानेंट चीफ जस्टिस बनाया गया। फिर संजीव सचदेवा, अब खबर निकल कर आ रही है गुरमीत सिंह संधावालिया से संबंधित, ठीक है। आगे इससे रिलेटेड जितने भी अपडेट्स हैं मैं आपको बताने वाला हूं, तो ये पॉइंट ध्यान रखिएगा।
हाल ही में मध्य प्रदेश के किस जिले के विनीत शर्मा ने पेरू में आयोजित मिस्टर मॉडल पैसिफिक यूनिवर्स 2024 का खिताब जीता है? अब देखो भैया, आप लोगों ने लड़कियों के लिए मिस इंडिया, मिस यूनिवर्स ऐसी ब्यूटी कॉन्टेस्ट का नाम सुना होगा। ऐसे लड़कों में भी होता है भैया, अपन भी पीछे नहीं है। हाल ही में पेरिस पे, पेरू में, जिसकी कैपिटल लीमा है, पेरू आप लोगों ने पता होगा ना, दक्षिण अमेरिका ही देश है, साउथ अमेरिकन कंट्री है, कैपिटल सिटी है लीमा। यहाँ पे मिस्टर मॉडल पैसिफिक यूनिवर्स यानी पैसिफिक रीजन के प्रशांत महासागर और हिंद महासागर के आसपास के जितने भी देश हैं, उनका एक लड़कों के लिए एक खूबसूरती प्रतियोगिता रखी गई थी। मिस्टर मॉडल पैसिफिक यूनिवर्स 2024 का खिताब विनीत शर्मा ने जीता। तो आपको जब नोट्स बना रहे हैं तो पहला पॉइंट लिखना है मिस्टर मॉडल पैसिफिक यूनिवर्स 2024, इसका टाइटल जीता है तो सामने ऐसे नोट करके लिखेंगे विनीत शर्मा जी ने। और विनीत शर्मा आप फोटो से ही पहचान गए होंगे, अगर मोहन यादव इनको welcome कर रहे हैं मीन्स ही ये जो है मध्य प्रदेश की पर्सनालिटी है, इस पर्सनालिटी ऑफ एमपी एंड ये मध्य प्रदेश के अशोक नगर डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं। तो जब आप रनिंग नोट्स बनाएंगे तो बस ये तीन चीजें लिखना है। पहला mister model Pacific universe, arrow बना के लिखेगा कि विनीत शर्मा ने इसका टाइटल जीता है, खिताब जीता है और ये अशोक नगर से हैं और पहले भी ये काफी सुर्खियों में रहे हैं। ठीक है, सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी। समझ में आ गई बात? तो इस तरह आज की क्लास में हम लोगों ने वीकली करंट अफेयर 8 जुलाई से लेकर 14 जुलाई तक को कवर कर लिया। फटाक से जो कवर किया उसे रिवाइज करते हैं और लास्ट वीक के जो हमारे क्वेश्चन थे उनको भी हम लोग रिवाइज करते हैं। पहला क्वेश्चन था 9 जुलाई 2024 को प्रधानमंत्री मोदी को किस देश के सर्वोच्च सम्मान order of the Saint Andrew से सम्मानित किया गया? सही आंसर हो जाएगा हमारा रूस। भारतीय ओलंपिक संघ ने पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए किसे भारतीय दल के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? गगन नारंग साहब। भारतीय ओलंपिक के लिए ओपनिंग सेरेमनी में भारत के ध्वजवाहक कौन होंगे? पीवी सिंधु एंड शरद कमल। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने हाल ही में किसे राहुल द्रविड़ के स्थान पर भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम का मुख्य कोच नामित किया है? सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी गौतम गंभीर। हाल ही में किस अंतरिक्ष कंपनी ने पोलारिस डॉन मिशन की घोषणा की है स्पेस वॉक के लिए? आंसर हो जाएगा साहब स्पेस एक्स। हाल ही में किस अंतरराष्ट्रीय संस्था ने मेडिवाइस नाम का एक ऑनलाइन मेडिकल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? डब्ल्यू एच ओ। 12 जुलाई 2024 को किस देश के क्रिकेट खिलाड़ी जिम्मी एंडरसन ने संन्यास की घोषणा की है? सही आंसर हो जाएगा साहब इंग्लैंड। केंद्र सरकार ने हाल ही में किस तिथि को प्रतिवर्ष संविधान हत्या दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो ध्यान रखिएगा 25 जून। किस देश के द्वारा द्विवार्षिक बहुपक्षीय अभ्यास पिच ब्लैक का आयोजन किया जाता है? आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। यूरो कप 2024 की चौथी बार जो है जीत रही है स्पेन इंग्लैंड को हराते हुए। हाल ही में किस अंतरिक्ष संस्था ने एक्सियोम फोर मिशन के तहत इसरो के गगनयान अंतरिक्ष यात्रियों को प्रशिक्षित करने की घोषणा की है? सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा? Option A NASA. Madhya Pradesh के किस शहर में 20 जुलाई 2024 को क्षेत्रीय उद्योग सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा? जबलपुर। मार्च 2024 में डेयरी, खाद्य पदार्थ, एग्रीकल्चर और धार्मिक पर्यटन में निवेश को आकर्षित करने के लिए रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव का आयोजन कहाँ किया गया था? आंसर हो जाएगा भैया उज्जैन में किया गया था। हाल ही में मध्य प्रदेश के किस जिले के विनीत शर्मा ने पेरू में आयोजित मिस्टर मॉडल पैसिफिक यूनिवर्स 2024 का खिताब जीता? सही आंसर हो जाएगा हमारे नगर से बिलोंग करते हैं। 1 जुलाई से लेकर 7 जुलाई तक, यानी जो हमारी लास्ट क्लास हुई थी उसमें क्या क्या हम लोगों ने कवर किया था, बस एक नजर दौड़ा लेते हैं। 6 जुलाई 2024 को कौन ईरान के राष्ट्रपति निर्वाचित हुए थे? मसूद पेजेस्कियान। 2 जुलाई 2024 को नीदरलैंड के अगले प्रधानमंत्री कौन बने थे? तो डिक सूफ बने थे। हाल ही में पीआईबी का महानिदेशक किसे बनाया गया था? धीरेन्द्र के ओझा साहब को। 5 जुलाई 2024 को कौन ब्रिटेन के अंठावनवें प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? सर कीर स्टार्मर। स्विट्जरलैंड में आयोजित लोकार्नो फिल्म फेस्टिवल में भारतीय अभिनेता को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से नामित किया गया, तो ध्यान रखना है शाहरुख खान। हाल ही में राष्ट्रीय लेखाओं के लिए आधार वर्ष के संशोधन की समीक्षा करने के लिए किसकी अध्यक्षता में चौबीस छब्बीस सदस्यीय समिति का गठन किया गया है? विश्वंत विश्वंताह गोलदार की अध्यक्षता में किया गया था। हाल ही में भारत में वैश्विक त्वरित भुगतान प्रणाली हेतु किस अंतरराष्ट्रीय प्रोजेक्ट में शामिल हुआ है? Project nexus. हाल ही में खबरों में रहा विंडफॉल टैक्स, याद करिए मैंने पानी और तालाब वाला एग्जाम्पल लेके समझाया था कि बहुत ज्यादा जब अनएक्सपेक्टेड लार्ज अमाउंट में प्रॉफिट होता है तो उस पर लगाया जाता है। स्वास्थ्य, पोषण और कृषि सामाजिक विकास के शिक्षा पर केंद्रीय नीति आयोग द्वारा किस अभियान, तो संपूर्ण अभियान या इसी को संपूर्णता अभियान कहते हैं, ठीक है, दोनों एक ही बात है। 3-4 जुलाई को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर ग्लोबल इंडिया एआई समिट का आयोजन कहाँ किया गया? तो सही आंसर क्या हो जाएगा भैया? ये आयोजित किया गया था हमारा न्यू दिल्ली में। 21 से 31 जुलाई 2024 तक यूनेस्को के विश्व धरोहर समिति के 46वें सत्र की अध्यक्षता भारत के द्वारा की जा रही है। हाल ही में किस देश को एससीओ के 10वें सदस्य के रूप में नामित किया गया? बेलारूस को। हाल ही में मध्य प्रदेश के किस जिले के शहीद विवेक सिंह तोमर जी को सौर चक्र से सम्मानित किया गया? सही आंसर हो जाएगा मुरैना। हाल ही में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने सड़कों पर पोटहोल्स एंड पैच की रिपोर्टिंग के लिए किस मोबाइल ऐप का लोकार्पण किया है? लोकपथ मोबाइल ऐप। हाल ही में किस राज्य सरकार ने यूनानी चिकित्सा शिक्षा के अध्ययन को हिंदी में करने का निर्णय लिया है? मध्य प्रदेश। 4 जुलाई 2024 को मध्य प्रदेश पर्यटन बोर्ड द्वारा एमपी टूरिज्म मास्टर क्लास कार्यशाला का आयोजन मध्य प्रदेश भवन नई दिल्ली में किया गया था। हाल ही में चर्चा में रहा पार्वती कालीसिंध अंतर्राज्यीय लिंक परियोजना के संदर्भ में असत्य कथन, तो यह मध्य प्रदेश राजस्थान की ज्वाइंट वेंचर है, सही बात है। इस परियोजना मध्य प्रदेश के 10 जिले लाभान्वित होंगे, सही बात है। इसके अंतर्गत मध्य प्रदेश का लगभग 10 लाख हेक्टेयर, नहीं भैया 10 लाख नहीं 4 लाख हेक्टेयर क्षेत्र की सिंचाई की जाएगी, तो गलत हमारा ऑप्शन सी है। तो इस तरह हम लोगों ने 1 से 7 जुलाई तक की करंट अफेयर को भी कवर किया, 8 से 14 जुलाई तक के भी करंट अफेयर को हम लोगों ने कवर किया। अब आपको करना क्या है, एक वीक के लिए आप फुर्सत है, थोड़ा बहुत आप एडिटोरियल जरूर पढ़ते रहे, क्योंकि ये क्लास आपके न्यूज़पेपर को सब्स्टिट्यूट नहीं कर सकता, क्योंकि न्यूज़पेपर का काम केवल आपको फैक्ट देना नहीं है, न्यूज़पेपर का काम है आपके वर्ड पावर को स्ट्रॉन्ग करना, आपके फ्लो को बनाना, किस तरह से आंसर को फ्रेम करते हैं, किस तरह पीक में ले जाते हैं, कंक्लूड कैसे करते हैं, ये आपको न्यूज़पेपर ही सिखाता है। फैक्ट तो और थोड़ी बहुत जो चीजें हैं वो तो मैं कवर ही कराता हूँ। आप न्यूज़पेपर का बहुत ज्यादा टाइम ना दे, लेकिन एक एडिटोरियल जरूर पढ़ें, 10-15 मिनट कम से कम देना ही देना है, क्योंकि क्लास न्यूज़पेपर को सब्स्टिट्यूट नहीं कर सकती। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। पर जाते जाते आपको एक बार फिर से बता दूं भैया, इंग्लिश मीडियम में ऑलरेडी एडमिशन ओपन है। 4 जुलाई से 8 जुलाई से मेंस के बैच स्टार्ट हुए हैं, 15 जुलाई से प्रीलिम्स का और 29 जुलाई से एक प्री कम मेंस का बैच स्टार्ट हो रहा है। 3 year foundation batch already ongoing है। पीडीएफ की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दी जाएगी और गुरु दक्षिणा के रूप में आपको अपना सुझाव कमेंट बॉक्स में और लाइक जरूर करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीक, तब तक हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।